हर्याना के 7 जिलों में बीते 5 साल में 94 क्रोड रुपए का 46,294 तन गेहु खराब हो चुका है और सबसे ज्यादा गेहु कुर्शेतर जिले में खराब हुआ है इसके बाद कैथल में कुर्शेतर में 24,890 तन तो कैथल में 11,549 तन तो वही करनाल में 6,587 तन गेहु खराब हुआ है उधर यमना नगर में भी 25 तन तो फत्याबाद में 4500 और जीन्द में 315 तन और रोतक में 12.7 तन गेहु खराब हो चुका है खाद्यावम अपूर्ती विभाग ने दावा किया है कि 5 साल में 5549 तन गेहु ही खराब हुआ है 2022 में हाफ़ेड हरियाना बंडार निगम फूर्ड कोर्पोरेशन ओफ इंडिया खाद्यावम सप्लाई विभाग ने 4,22,005 एम्टी 2021 में 7,88,336 एम्टी जबकि 2020 में 7,33,149 एम्टी 2019 में 8,18,270 एम्टी और 2018 में 7,55,394 एम्टी गेहु की खरीद कियी थी खरीद अजन्सिया खराब गेहु को इस बार भी नीजी कम्पनियों को बेच रही है इससे ई निलामी में 2-13 रुपे किलोग्राम प्रती किलोग्राम के हिसाब से बेचा जा रहा है खराब गेहु को कम्पनिय बियर और पशों के फीट बनाने में इस्तेमाल कर रही है गेहु खराब होने के मामले में घिरी सरकार अब परशासनिक सचीवों की अध्यक्षता वाली कमेटियों से दोबारा चांच कराएगी कमेटियों में एक आखरी खाद्याम सप्प्लाई विभाग एक अकाउंटेंट एम एक अफसर विजलेंस का होगा कमेटियां यह पता चलाएंगे कि गेहु खराब चूं हुआ कोन जिमेदार है कमेटियां सरकार को 30 दिन में रिपोर्ट देंगी और इसके बाद बरबादे कि लिए जिमेदार अधिकारियों और करमचारियों पर कारवाई की जाएगी उधर राजे सरकार ने समंधी जिलो की DC से रिपोर्ट भी भांगी थी डिसी ने जिलास करिये कमेचियों से जांच कराई, जांच कमेचियों ने जिमेदार अधिकारियों को क्लीन चिट दी और छोटे करमचारियों को जिमेदार ठेरा दिया वहीं दूसरी तरफ कांगरेस की स्टेरिंग कमेटी की सदसे कुमारी शेलजा और राजेसवा सांसद रंदीप सूर्जेवाला ने गेहु खराब होने के मामले की जांच हाई कोट के कारेरत नियाएदीस्ते करवाने की मांग कर दी है उन्होंने कहा है कि 94 क्रोड रुपए का गेहु खराब दिखाया जा रहा है अच्छे गेहु को आपसी मिली भगत कर खुले बजार में बेचा गया और उसकी जके खराब क्वालिटी का गेहु गोदामों में रखवा कर सड़ा दिया गया है ये सरकार के सरक्षन मिना नहीं हो स सकता ऐसे में विपक्षनी सरकार को घिरा है बिरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी